हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि angel broking के ट्रेडिंग ऐप को यूज कैसे करें, जैसे कि डिलीवरी, इंट्राडे, एफएनओ में ट्रेड कैसे करें, म्यूचुअल फंड, गोल्ड, आईपीओ कैसे बाय करें, फंड ट्रांसफर या विड्रॉ कैसे करें, प्रोफाइल चेंज कैसे करें, जैसे कि मोबाइल नंबर चेंज करना पड़ जाए या फिर ईमेल एड्रेस या फिर आपको कोई बैंक ऐड करनी हो तो वो इस ऐप थ्रू कैसे करें। तो चलिए देखते हैं दोस्तों इन सारे सवालों के जवाब स्टेप बाय स्टेप। इस वीडियो को लास्ट तक देखें।
तो सबसे पहले हम प्ले स्टोर में जाके angel broking का ऐप डाउनलोड कर लेंगे। जैसे ही ये ऐप डाउनलोड हो जाता है इसे हम ओपन कर लेंगे और हम जिस भी लैंग्वेज में कंफर्टेबल है उस लैंग्वेज को सिलेक्ट कर लेंगे। अब ये हमसे यूज़र आईडी और पासवर्ड पूछेगा। अगर आपके पास पासवर्ड नहीं है तो आप फॉरगॉट पासवर्ड पर क्लिक कर सकते हैं। ये पासवर्ड आपको आपके मेल पे या मोबाइल पर मिल जाएगा।
तो सबसे पहले हम यूज़र आईडी पासवर्ड डालकर लॉगिन कर लेंगे। जैसे ही हम लॉगिन करते हैं हमारे सामने ये वॉच लिस्ट वाला पेज ओपन हो जाएगा। इस पेज पर जो ऊपर तीन लाइंस दिख रही है उस पर क्लिक कर कर हम इस पेज तक आएंगे। यहाँ से हमारा प्रोफाइल चेंज होगा। नीचे जो ऑप्शंस आपको दिख रहे हैं जैसे कि रिपोर्ट म्यूचुअल फंड्स, इसके बारे में हम आगे इस वीडियो में बात करेंगे। पहले हम प्रोफाइल चेंज कर लेंगे। यहाँ से आप अपना ईमेल एड्रेस और मोबाइल चेंज कर सकते हैं। आपको अपना नया नंबर यहाँ पे सबमिट करना है। कंफर्म करने के लिए आपको फिर से अपना नया मोबाइल नंबर यहाँ पर डालना है। इसका जो ओटीपी है ये आपको अपने पुराने मोबाइल नंबर पर आएगा। वो ओटीपी लेकर आपको यहाँ पर एंटर कर कर सबमिट कर देना है। जैसे ही आप सबमिट करेंगे आपके सामने एक पॉपअप विंडो आएगा कि रिक्वेस्ट आपका सक्सेसफुली एक्सेप्ट हो गया है। तो विद इन अ वन डे आपका नया मोबाइल नंबर अपडेट हो जाएगा। सेम इसी तरह से आप अपना ईमेल एड्रेस भी यहीं से चेंज कर सकते हैं। अब जो एक्टिव सेगमेंट आपको दिख रहा है इस पर क्लिक कर कर आप कोई भी सेगमेंट ऐड कर सकते हैं। इसके लिए आपको आईटीआर या six month bank statement upload करना होगा तो आपका सेगमेंट एक्टिव हो जाएगा। अब चलिए देखते हैं बैंक। माय प्रोफाइल में बैंक पर क्लिक कर कर ये साइड वाले सिंबल पर क्लिक कर कर आप बैंक ऐड या फिर चेंज कर सकते हैं। अब जो ऊपर आपको सिंबल्स दिख रहे हैं VJINVESTMENT, ये मैंने अपना वॉच लिस्ट ऑलरेडी बनाया हुआ है। आप प्लस में जाके प्लस वॉच लिस्ट में जाके अपना नया वॉच लिस्ट बना सकते हैं। अब ये जो ऊपर आपको जो सिंबल्स दिख रहे हैं, आप अगर इंडेक्स पर क्लिक करते हैं और निफ्टी पर क्लिक करते हैं तो आपको निफ्टी का रेडीमेड एक वॉच लिस्ट मिल जाएगा जो niftyfifty स्टॉक्स का है। आप अगर सेंसेक्स पे क्लिक करते हैं तो सेंसेक्स का भी आपको एक वॉच लिस्ट रेडीमेड मिल जाएगा। इसी तरह से आपको बैंक निफ्टी का भी वॉच लिस्ट रेडीमेड मिल जाएगा।
चलिए ये तो हो गया इक्विटी के बारे में। अगर आप एफ एंड ओ स्टॉक में ट्रेड करना चाहते हैं जैसे कि फ्यूचर्स में, तो आप फ्यूचर पर क्लिक अगर करते हैं तो यहाँ पे आपको एफ एंड ओ स्टॉक्स के बारे में सारी जानकारी यहाँ पर मिल जाएगी। जैसे कि आप अगर लॉन्ग बिल्डअप पर क्लिक करते हैं तो जो लॉन्ग बिल्डअप वाले सारे स्टॉक है ये आपको सामने दिख जाएंगे। सेम उसी तरह से short covering, short buildup, long unwind, ये सारे स्टॉक्स की डिटेल्स आपको यहाँ पर मिल जाएगी। तो आप आसानी से व्यू बनाकर ट्रेड कर सकते हैं। आप अगर न्यूज़ जानना चाहते हैं कि मार्केट में क्या न्यूज़ अभी लाइव चल रहे हैं, तो आप अगर न्यूज़ पर क्लिक करते हैं तो जो भी मार्केट में न्यूज़ चल रहे हैं वो भी आपको यहाँ पे उसके डिटेल्स मिल जाएंगे। आप इन डिटेल में भी अगर न्यूज़ देखना चाहें तो उस पर क्लिक कर कर देख सकते हैं। अगर आप किसी ऐसे स्टॉक में ट्रेड करना चाहते हैं जो कि आपकी वॉच लिस्ट में नहीं है तो आप ऐड पर क्लिक करें, उस स्टॉक का नाम यहाँ पर डालें। मैं अदानी पोर्ट्स डाल रही हूँ। जैसे ही अदानी पोर्ट्स पर हम क्लिक करते हैं तो आपके सामने ये सारे सेगमेंट आ जाते हैं, जैसे कि कैश, फ्यूचर, ऑप्शंस। यहाँ से भी आप डायरेक्ट ट्रेड कर सकते हैं। हम फिर से एक बार एस बी I ऐड कर कर देखेंगे। हमने एस बी I यहाँ पे एंटर किया, उसको सिलेक्ट किया तो उसके सारे सेगमेंट जो है वो हमारे सामने आ गए। स्टॉक पर क्लिक कर कर आप उसके डिटेल्स यहाँ से देख सकते हैं, जैसे कि हाई, लो, वॉल्यूम क्या है, ये सारी डिटेल्स आपको यहाँ से दिख जाएगी। अगर आप किसी स्टॉक के चार्ट्स चेक करना चाहते हैं तो उस स्टॉक पर क्लिक कर दें, जैसे कि मैंने टाटा मोटर पर क्लिक किया है और यहाँ पे जो चार्ट का सिंबल दिख रहा है उस पर मैंने क्लिक कर दिया है। जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे आपके सामने ये पेज ओपन होगा। यहाँ पे आपके सामने दो ऑप्शंस आएंगे, जैसे कि ट्रेडिंग व्यू और चार्ट क्यू। मैंने चार्ट क्यू सिलेक्ट कर लिया है। जैसे ही मैंने ये सिलेक्ट किया मेरे सामने टाटा मोटर के चार्ट ओपन हो गए हैं। अब ये चार्ट मैं मेरे हिसाब से देख सकती हूँ, जैसे कि आप जो देखना चाहे six month, one year, one month, five day, one day, आप जो भी चार्ट चेक करना चाहते हैं उस पर आप क्लिक कर कर चेक कर सकते हैं। ऊपर में जो आपको सिम्बॉल्स दिख रहे हैं वहाँ से आप चार्ट में आर एस आई वगैरह लगा सकते हैं और डिटेल में आप चार्ट देख सकते हैं। अगर आप चार्ट को कैंडलस्टिक चार्ट में देखना चाहते हैं तो ऊपर जो सिंबल दिए हैं जहाँ पे चार्ट का सिंबल दिख रहा है आप उस पर क्लिक कर ले। उस पर क्लिक करते ही आपके सामने कैंडलस्टिक चार्ट ओपन हो जाएगा। आप इस पैटर्न में ये चार्ट्स देख सकते हैं। अब हम बैक जाएंगे और रिसर्च पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको ए आर क्यू एडवाइजरी पूरा ही मिल जाएगा कि उनका परफॉर्मेंस क्या है, ये सारा कुछ आपको इस पेज पर डिटेल्स मिल जाएंगे। हम प्रोफाइल वाले ऑप्शंस चेक कर लेते हैं। आप मार्जिन कैलकुलेटर पर अगर क्लिक करते हैं तो वहाँ से आप मार्जिन देख सकते हैं कि आपकी स्क्रिप्ट को कितना लगेगा। आप म्यूचुअल फंड पर क्लिक करते हैं तो यहाँ से आप म्यूचुअल फंड्स बाय कर सकते हैं। म्यूचुअल फंड्स के ऑप्शंस जो है वो आपको सामने दिख जाएंगे। आपको जो भी पसंद हो वो म्यूचुअल फंड आप यहाँ से बाय कर सकते हैं। इसी के साथ ही आप डेप्ट स्कीम या फिर बैलेंस स्कीम जो भी आप बाय करना चाहते हैं आप यहाँ से उसको टैप करके बाय कर सकते हैं।
अगर आप आपकी ऑर्डर्स के बारे में स्टेटस जानना चाहते हैं तो जो ऑर्डर स्टेटस दिख रहा है उस पर आप क्लिक करें तो आपके जो ऑर्डर का स्टेटस है वो आपको यहाँ पर आप जो भी स्टॉक बाय करना चाहते हैं उस पर क्लिक कर लें।
kaise kare ये जानेंगे।
मैं आपको टाटा मोटर बाय कर कर दिखाऊंगी। टाटा मोटर पर क्लिक करने के बाद बाय और सेल के सिंबल सामने आएंगे, उसमें से हम बाय को सिलेक्ट कर लेंगे तो ये विंडो अपने सामने ओपन हो जाएगी। यहाँ पे हमें क्वांटिटी डालनी है। यहाँ पे दो सिंबल दिख रहे हैं, लिमिट और मार्केट। अगर आप मार्केट से बाय करते हैं तो आपके सामने जो भी रेट चल रहा है उस पर आपकी ऑर्डर बाय हो जाएगी। अगर आप लिमिट पर बाय करते हैं या आप दो तीन रुपये नीचे बाय करना चाहते हैं तो आप लिमिट ऑर्डर लगाएं। यहाँ पे जो डिलीवरी इंट्राडे मार्जिन दिख रहा है, अगर आप इंट्राडे में ट्रेड करते हैं तो आपकी जो ऑर्डर है वो तीन सवा तीन बजे अपने आप स्क्वायर ऑफ हो जाएगी, आप उसे कैरी नहीं कर पाएंगे। अगर आप मार्जिन में ट्रेड करना चाहते हैं तो आपको फोर टाइम लिमिट्स मिल जाएंगी और यहाँ पे नीचे में आपको मार्जिन भी दिख रहा है। अगर आप डिलीवरी में बाय करते हैं तो इसे आप कैरी कर सकते हैं। तो चलिए अब हम टाटा मोटर्स बाय कर कर देखेंगे। हमने क्वांटिटी टेन डाल दी है। टाटा मोटर का जो एक्चुअल रेट चल रहा है वो 295.30 चल रहा है। हम लिमिट प्राइस लगाएंगे 295.10 का। इसे हम डिलीवरी में बाय करेंगे। जैसे ही हम बाय पर क्लिक कर कर कंफर्म बाय पर क्लिक कर लेंगे, हमारी ऑर्डर प्लेस हो जाएगी। अब हम ऑर्डर में जाके अपना ऑर्डर स्टेटस चेक करेंगे तो ये एग्जीक्यूट नहीं हुई है। अब हम इसे मार्केट पर बाय कर कर देखेंगे। यहाँ से आप इसे कैंसिल भी कर सकते हैं। यहाँ पर आप अब टाटा मोटर पर अगर क्लिक कर ले तो वहाँ पे आपको मॉडिफाई का ऑप्शन मिल जाएगा। जैसे ही आप मॉडिफाई पे क्लिक करेंगे, ये फिर से यही वाला पेज आपके सामने आएगा। आप लिमिट की जगह पर मार्केट कर दें और बाय कर कर कंफर्म बाय कर दें तो ये ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगी। ये देखिए यहाँ पे आपको दिख रहा है कि टाटा मोटर जो है वो 295.40 पर बाय हो चुका है। टाटा मोटर्स पर क्लिक करेंगे तो सारी डिटेल्स हमें यहाँ देखने मिल जाएंगी, जैसे कि टाटा मोटर्स के वॉल्यूम, चार्ट, ट्रेड डिटेल्स। अगर आप एक्स्ट्रा बाय करना चाहते हैं तो बाय मोर पर क्लिक करके आप एक्स्ट्रा क्वांटिटी बाय कर सकते हैं। आप यहाँ से स्टॉप लॉस भी लगा सकते हैं। अगर आप स्टॉक सेल करना चाहते हैं तो आप यहाँ से एग्जिट भी कर सकते हैं। यहाँ पे आपको पूरी डिटेल्स देखने मिल जाएगी कि आपकी क्या क्वांटिटी बाय है, उसका एम टू एम क्या चल रहा है। अब हम टाटा मोटर को सेल कर कर देखेंगे। हमने बाय कर कर देख लिया, अब हम सेल कर कर देखेंगे। हम एग्जिट पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे हम लिमिट प्राइस डालेंगे। जैसे कि आप अगर ऊपर में सेल करना चाहते हैं, आपने 295 में बाय किया और आप 299 में सेल करना चाहते हैं तो आप उसे 299 डालकर एग्जिट कर लेंगे, कंफर्म एग्जिट कर लेंगे।
तो आपकी ऑर्डर जो है यहाँ पे पेंडिंग ऑर्डर्स में दिखेगी। जैसे ही टाटा मोटर 299 जाएगा, आपकी ऑर्डर जो है वो एग्जीक्यूट हो जाएगी। अब हम इसे मॉडिफाई कर लेंगे और यहाँ पे 296 डालकर सेल करके कंफर्म सेल पर हम क्लिक कर देंगे तो ये ऑर्डर जो है वो एग्जीक्यूट हो जाएगी, क्योंकि टाटा मोटर का रेट अभी 296 के ऊपर चल रहा है। ट्रेड डिटेल्स में जाके हम अपनी ट्रेड डिटेल्स चेक कर लेंगे, जैसे कि बाय क्वांटिटी और सेल क्वांटिटी, बाय अमाउंट और सेल अमाउंट, हमने क्या प्राइस पर बाय किया है, क्या प्राइस पर सेल किया है, ये सारी ही डिटेल्स आपको ट्रेड डिटेल्स में मिल जाएंगी। हम पोजीशंस में जाएंगे। पोजीशंस में हमें अगर हमने एक से ज़्यादा के ट्रेड्स किए हैं, जैसे कि फ्यूचर्स में भी ट्रेड किए हैं, ऑप्शंस में भी किए हैं, इक्विटी में भी किए हैं, तो हम उसे पोजीशंस में जाकर एक साथ चेक कर सकते हैं। पेंडिंग ऑर्डर आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। पेंडिंग ऑर्डर पर क्लिक करें तो आपको पेंडिंग ऑर्डर्स दिख जाएंगी। अब हम देखेंगे कि फ्यूचर और ऑप्शंस कैसे बाय सेल करें। तो बैंक निफ्टी अगर हम बाय करना चाहते हैं तो हम बैंक निफ्टी पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने नेक्स्ट जो है ये बाय सेल वाली विंडो ओपन हो जाएगी। आप अगर बाय पर क्लिक करते हैं तो ये डिटेल्स आपके सामने आ जाएंगी। बाय पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने ये डिटेल्स आ जाएंगी कि हम कितना लॉट बाय करना चाहते हैं। हम अगर एक लॉट डालते हैं तो आपको जो नीचे सेवन लाख नाइन्टी एट थाउजेंड दिख रहा है ये कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू है, मार्जिन आपको डेढ़ लाख का लगेगा। आप यहाँ पे दो लॉट डाल के भी चेक कर सकते हैं कि आपको मार्जिन कितना लगेगा। यहाँ पे हम बाय करके बैंक निफ्टी बाय कर सकते हैं। अब हम देखेंगे कि हम ऑप्शन कैसे बाय करें। ऑप्शन चेन में जाएंगे तो वहाँ पे हमें स्ट्राइक प्राइस दिखेगा। सबसे पहले हम एक्सपायरी चूज़ कर लेंगे और उसके बाद हम चूज़ करेंगे अपना स्ट्राइक प्राइस। स्ट्राइक प्राइस हमने थर्टी टू थाउजेंड का सिलेक्ट किया है। जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पे फिर से हमें बाय सेल के सिंबल दिखेंगे। यहाँ पे रेट भी दिखेगा जो five eighty seven, five eighty five चल रहा है। हम एक लॉट बाय करेंगे, फिर से आपको नीचे में मार्जिन दिख जाएगा कि एक लॉट के लिए आपको यहाँ पे कितना मार्जिन लगेगा और यहाँ पे आप प्राइस भी डाल सकते हैं, लिमिट प्राइस भी आप डाल सकते हैं। आप इस पे बाय क्लिक करेंगे तो ये बाय हो जाएगा। बाय करने के बाद हम फिर से ऑर्डर में जाकर, पोजीशन में जाकर हम इसे चेक करेंगे। इस पर क्लिक करेंगे तो हमें आगे की डिटेल्स भी मिल जाएंगी, जैसे कि हमने इसे कितने लॉट हमने बाय किए हैं, क्या रेट पर हमारे, अ, जो ऑप्शंस है वो बाय हुए हैं और अभी उनका प्रॉफिट और लॉस क्या चल रहा है, ये यहाँ पर आप देख सकते हैं। अब हम एग्जिट पर क्लिक कर कर इसे सेल करेंगे।
एग्जिट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमें प्राइस डालना होगा कि हम क्या प्राइस पर सेल करना चाहते हैं। मैं 590 डालकर इसे एग्जिट कर रही हूँ। पेंडिंग ऑर्डर में मुझे ये दिख जाएगा कि ये 590 पर ऑर्डर लगा है। जैसे ही बैंक निफ्टी का जो ऑप्शन है वो 590 जाएगा, आपका ऑर्डर जो है वो एग्जीक्यूट हो जाएगा। सेम इसी तरह से आप करेंसी में भी बाय सेल कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि हम करेंसी मार्केट पर भी वीडियोस बनाएं या करेंसी में क्या-क्या स्ट्रेटजीज हो सकती है उस पर वीडियो बनाएं, तो हमें कमेंट में ज़रूर लिखें। जब भी कोई ट्रेड लेते हैं या उसकी स्क्वायर ऑफ ऑर्डर लगाते हैं या लिमिट ऑर्डर लगाते हैं तो हमें ये ऑर्डर वॉच लिस्ट में जाके, ऑर्डर्स में जाकर, पेंडिंग ऑर्डर में जाकर चेक करनी होगी। अगर पेंडिंग ऑर्डर में कोई ऑर्डर नहीं है तो आपकी सारी ऑर्डर्स जो है वो एग्जीक्यूट हो चुकी है। हमने जो बैंक निफ्टी की 590 पे ऑर्डर लगाई थी वो एग्जीक्यूट हो चुकी है। आप उसकी डिटेल्स यहाँ पर भी देख सकते हैं जो कि 590 पे सेल हो चुकी है। और आप ऑर्डर में जाके, पोजीशंस में जाके आप डायरेक्टली देख सकते हैं कि आपने क्या रेट पे बाई किया था और क्या रेट पे सेल हुआ है। टोटल प्रॉफिट लॉस भी आपको वहीं से दिख जाएगा। हमें जब भी ट्रेडिंग स्टार्ट करनी होगी तो हमें अपने डीमैट अकाउंट में सबसे पहले फंड्स की ज़रूरत पड़ेगी। तो फंड ट्रांसफ़र कैसे करें अब हम देखेंगे। आप नीचे जो ऑप्शंस दिख रहे हैं उस पर अगर आप फंड पर क्लिक करते हैं तो ये पेज पर आप आ जाएंगे। ऐड फंड्स या विड्रॉ आप दोनों यहाँ से कर सकते हैं। ऐड फंड पर क्लिक करके आप इस पेज पर आएंगे। यहाँ पे आपको अमाउंट पूछी जाएंगी कि आप क्या अमाउंट ट्रांसफ़र करना चाहते हैं। आपको यहाँ पर अमाउंट डाल देनी है। इसके नीचे जो मोड ऑफ ट्रांसफ़र आपको दिख रहा है उसमें आप तीनों में से कोई भी एक ऑप्शन सिलेक्ट कर सकते हैं, जैसे कि net banking, UPI, Google Pay. ध्यान रहे कि आपके डीमैट अकाउंट के साथ आपका जो बैंक अकाउंट रजिस्टर्ड है उसी से यूपीआई या गूगल पे होगा। हम यूपीआई सिलेक्ट कर लेंगे और प्रोसीड करेंगे तो आइए हमें नेक्स्ट पेज पर ले जाएगा। नेक्स्ट पेज पर हम भीम सिलेक्ट कर लेंगे। भीम ऐप थ्रू हम ट्रांसफ़र करेंगे। अगर गूगल पे या पेटीएम सिलेक्ट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। जैसे ही हम भीम ऐप पे क्लिक करेंगे ये हमें नेक्स्ट पेज पर ले जाएगा। यहाँ पे हमें अपना पासकोड डालना है। पासकोड डालने के बाद हमें प्रोसीड कर देना है। जैसे ही हम प्रोसीड करेंगे तो ये हमें शो कर देगा कि angel broking में आपके पैसे जो है वो ट्रांसफ़र हो चुके हैं। जैसे ही फंड ट्रांसफ़र हो जाएंगे आपको एक कंफर्मेशन मैसेज भी आ जाएगा कि आपके फंड जो है वो ट्रांसफ़र हो चुके हैं। अगर आपका ऑलरेडी कोई पोर्टफोलियो है और आप उसे चेक करना चाहते हैं तो जो नीचे दिए गए ऑप्शन है उस पर आप पोर्टफोलियो पर क्लिक करके आपका एग्जिस्टिंग पोर्टफोलियो चेक कर सकते हैं। ऊपर लेफ्ट हैंड साइड में जो तीन लाइन दी गई है उसको क्लिक कर कर हम इस पेज तक आएंगे।
यहाँ पर हम बात करेंगे म्यूचुअल फंड और स्टॉक एसआईपी की। आप अगर म्यूचुअल फंड बाय करना चाहते हैं तो आप डायरेक्ट म्यूचुअल फंड पर क्लिक करके उसे बाय कर सकते हैं, या फिर अगर आप स्टॉक किसी पर्टिकुलर स्टॉक में एसआईपी करना चाहते हैं तो आप स्टॉक एसआईपी पर क्लिक करें तो आप इस पेज तक आ जाएंगे। स्टॉक एसआईपी में आपको ये डिटेल्स एंटर करने होंगे, जैसे कि आपको आपके बास्केट का नेम सिलेक्ट करना होगा, आप अमाउंट डाल दें कि आप क्या अमाउंट के स्टॉक एसआईपी करना चाहते हैं। यहाँ पे फ्रीक्वेंसी आप डाल दें, आप कितने सालों के लिए करना चाहते हैं वो डाल दें, स्टार्ट डेट और एंड डेट डाल दें। अगर आप एक से ज़्यादा के स्टॉक अपनी एसआईपी बास्केट में रखना चाहते हैं तो क्रिएट बास्केट को सिलेक्ट कर लें, तो आप इस पेज पर आएंगे। यहाँ पे आपको आपके स्टॉक सिलेक्ट करने हैं कि आप कौन-कौन से स्टॉक अपनी बास्केट में रखना चाहते हैं। अब एग्जाम्पल के तौर पर हमने जो अमाउंट सिलेक्ट की है 5000, अगर आप दो स्टॉक सिलेक्ट करते हैं तो ये उसे डिवाइड कर देगा 50-50% में। अगर आप उससे ज़्यादा के स्टॉक सिलेक्ट करते हैं तो ये उस रेशो के हिसाब से अमाउंट को डिवाइड करेगा और उस पर्टिकुलर डेट पे जो आपने डेट सिलेक्ट की है उस डेट पे आपके पोर्टफोलियो में ये स्टॉक बाय होते रहेंगे। मैं आपको चार स्टॉक सिलेक्ट करके बताऊंगी।
जैसे कि मैंने टाटा मोटर, CDSL, HDFC और रिलायंस ये स्टॉक अपनी बास्केट के लिए सिलेक्ट किए हैं और इस छोटे से बॉक्स में क्लिक कर कर मैंने प्लेस ऑर्डर कर दिया है। तो मेरी जो एसआईपी बास्केट है उस पर्टिकुलर डेट से शुरू हो जाएगी।
अब अगर हम एफ एंड ओ में ट्रेड करना चाहते हैं और हमें मार्जिन कैलकुलेट करना है कि हम क्या बाय कर रहे हैं, कौन सा लॉट बाय कर रहे हैं और उसके लिए क्या मार्जिन लगेगी, वो हम यहाँ से मार्जिन कैलकुलेटर से देख सकते हैं कि हमें कितना मार्जिन लगेगा। एग्जाम्पल के तौर पर हम निफ्टी सिलेक्ट करके देखेंगे तो निफ्टी के लिए अगर हम एक लॉट बाय करते हैं तो यहाँ पर आपको मार्जिन दिख जाएगा कि आपको मार्जिन इतना रिक्वायर्ड होगा। अगर आप आईपीओ बाय करना चाहते हैं तो आईपीओ को सिलेक्ट करके मार्केट में जो भी लाइव आईपीओ चल रहा है वो आप इस ऐप थ्रू डायरेक्टली बाय कर सकते हैं। पर क्लिक कर कर आप अगर सिक्योरिटी होल्डिंग पर क्लिक करते हैं तो आपकी जो होल्डिंग्स है वो यहाँ पर आपको दिख जाएंगी। इसकी वैल्यूएशंस भी आप यहाँ चेक कर सकते हैं। इसके साथ ही अगर आप ट्रांजैक्शन रिपोर्ट्स देखना चाहते हैं जैसे कि लेजर, वो आपको ट्रांजैक्शन रिपोर्ट्स में मिल जाएंगे। रिसर्च रिपोर्ट अगर आप चाहते हैं तो आप अगर रिसर्च रिपोर्ट पर क्लिक करते हैं तो सारे रिसर्च आपको यहाँ पे मिल जाएगी। आप इसे डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर ये वीडियो आपको।